Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2019 के सिलेबस के अकॉर्डिंग राजस्थान इतिहास की क्लास शुरू की गई थी, जिसमें अपनी चार क्लास है वो दोस्तों कंप्लीट हो चुकी है। चौथी क्लास में अपन ने पढ़ा था राणा लाखा और राणा मोकल के बारे में, ठीक है। आज दोस्तों अपनी पाँचवें नंबर की क्लास है, जिसमें आज अपन राणा कुंभा के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज स्पेशल महाराणा कुंभा है, उसके बारे में अपन आज पूरा पढ़ेंगे। तो अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के पास में ज़रूर करें। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। दोस्तों आठवां नंबर का राजा है अपना, जिसका नाम है महाराणा कुंभा। इनका जो शासनकाल है, अगर अपन शासनकाल की अगर अपन बात करें तो दोस्तों इनका जो शासनकाल है वो 1433 से अड़सठ, 1433 से लेके 1468 तक इनका कार्यकाल रहा है, यानी कि 35 साल तक दोस्तों इनका शासन रहा था। किसका? महाराणा कुंभा का। अब देखो दोस्तों आगे, रणमल कुंभा का संरक्षक था। तो मैंने अभी आपको बताया था पिछले वाले वीडियो में कि रणमल कौन था, ठीक है। तो दोस्तों रणमल है ये हंसाबाई का भाई था। कौन था? हंसाबाई का भाई था रणमल, ठीक है। अब देखो ये महाराणा कुंभा का क्या था? संरक्षक था। अब देखो कुंभा ने रणमल की सहायता से अपने पिता मोकल की हत्या का बदला लिया। महाराणा कुंभा ने क्या किया था कि जो रणमल था, रणमल की सहायता से अपने पिता मोकल की हत्या का बदला लिया था, यानी कि किसको मारा था? तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि महाराणा मोकल को दोस्तों चाचा मेरा ने मारा था, ठीक है, चाचा और मेरा ने मारा था, चाचा मेरा और महपा पंवार ने मारा था दोस्तों, इनकी हत्या कर दी गई थी और महाराणा कुंभा ने दोस्तों इसका बदला ले लिया था, ठीक है। मेवाड़ दरबार में रणमल का प्रभाव बढ़ गया था, यानी कि मेवाड़ दरबार में दोस्तों रणमल का प्रभाव बढ़ गया था। तो रणमल मतलब राठौड़ों का प्रभाव बढ़ गया था। रणमल था ये जोधपुर का था, हंसाबाई का भाई था ये, ठीक है। देखो उसने सिसोदिया के नेता महादेवन, उसने सिसोदिया के नेता, जो सिसोदिया वंश के जो एक नेता थे जिसका नाम है महादेव, जो चुंडा का भाई जो मालवा गया था, उसकी हत्या करवा दी थी, ठीक है, उसकी हत्या करवा दी थी। हंसाबाई ने चुंडा को वापस बुलाया और भारमली जो रणमल की प्रेमिका थी, ठीक है। एक तरफ प्रेम था दोस्तों, ठीक है, एक साइड, यानी कि देखो इसमें क्या सिस्टम था मैं आपको बता देता हूँ इसमें कि जो ये भारमली है ये प्रेम तो करती थी किससे, तो ये कुंभा से, ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, प्रेम करती थी कुंभा से, लेकिन कुंभा है वो इससे प्रेम नहीं करता था। अब देखो रणमल था, रणमल ये प्रेम करता था भारमली से, लेकिन भारमली इससे प्रेम नहीं करती थी। तो ये वाला दोस्तों उल्टा सिस्टम था कि वो आपने गाना तो सुना ही होगा कि तू आ, मेरे को याद नहीं आ रहा गाना, गाना है कि दोस्तों याद आने दो गाना, तुझे चाहता कोई और है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसा कोई गाना था, तो वही वाला सिस्टम था कि रणमल है वो भारमली से प्रेम करता था, लेकिन भारमली है वो कुंभा से प्रेम करती थी, ठीक है। कुंभा है वो भारमली से प्रेम नहीं करता था, ये याद रखना दोस्तों। तो भारमली का कहना है वो रणमल मानता था, क्योंकि ये अपनी प्रेमिका मानता था रणमल इसको, भारमली को, ठीक है। तो दोस्तों कुंभा ने क्या किया कि भारमली की सहायता से रणमल की हत्या करवा दी थी, ठीक है, क्योंकि हंसाबाई को आशंका थी कि रणमल कुंभा को भी मार सकता है। इस वजह से दोस्तों कुंभा ने भारमली की सहायता से रणमल की हत्या करवा दी थी। आगे देखते हैं, रणमल का बेटा जोधा अपने भाइयों के साथ मेवाड़ से भाग गया तथा बीकानेर के पास कांवती नामक गांव में शरण ली, ठीक है। रणमल का बेटा था जिसका नाम है जोधा। जोधा ने क्या किया कि अपने भाइयों के साथ मेवाड़ से भाग गया, ठीक है। पिता की हत्या हो गई थी, यानी कि रणमल को मार दिया गया था, तो जोधा है वो अपने भाइयों के साथ में वहाँ से भाग गया और बीकानेर के पास कांवती नामक गांव में शरण ली थी। चुंडा ने बाद में मंडोर पर अधिकार कर लिया और मंडोर मारवाड़ की राजधानी थी, ठीक है। मंडोर है वो मारवाड़ी की राजधानी थी। चुंडा ने बाद में क्या किया था, मंडोर पर अधिकार कर लिया था। देखो चौदह सौ तिरपन में कुंभा और जोधा के बीच आवल बावल की संधि हुई। इस संधि द्वारा जोधा को मंडोर यानी कि मारवाड़ की राजधानी वापस दे दी गई, ठीक है। जोधा को मंडोर की जो राजधानी है वो वापस दे दी गई आवल बावल की संधि के कारण, ठीक है। ये संधि हुई थी कब, तो चौदह सौ तिरपन ईस्वी में कुंभा और जोधा के मध्य हुई थी ये आवल बावल की संधि, ठीक है। देखो सोजत पाली को मेवाड़ में मारवाड़ की सीमा बनाया गया, ठीक है। सोजत पाली है, आपको पता भी होगा, और सोजत पाली को दोस्तों मेवाड़ में मारवाड़ की सीमा बनाया गया। और इस संधि के द्वारा कुंभा ने अपनी कूटनीति के माध्यम से मारवाड़ के मित्र मारवाड़ को मित्र राज्य बना लिया। ठीक है, यानी कि कुंभा ने क्या किया, मारवाड़ को अपना मित्र बना लिया। अब देखो कुंभा के शासनकाल के दौरान घटनाक्रम। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बात करता हूं कि यहाँ पे सारंगपुर का युद्ध, सारंगपुर का युद्ध हुआ था दोस्तों चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में, और इसी के दौरान विजय स्तंभ का भी निर्माण हुआ था। इसी के दौरान विजय स्तंभ का भी निर्माण हुआ था। तो देखो देखते हैं, तो सारंगपुर, सारंगपुर जो युद्ध हुआ था इसका जो महत्वपूर्ण कारण क्या था, अगर अपन कारण की बात करें तो देखो कारण, महमूद खिलजी ने मोकल के हत्यारों को शरण दी थी। अब मोकल के हत्यारे कौन-कौन थे, तो मैंने आपको बताया था चाचा मेरा और मह पपावार, इन तीनों ने दोस्तों मोकल की हत्या कर दी थी। ठीक है, और इन हत्यारों को शरण किसने दी थी, महमूद खिलजी ने। ठीक है, जो मालवा का शासक था। तो दोस्तों महमूद खिलजी को हरा दिया था और इस युद्ध में कुंभा जीत गया था, और इस जीत की याद में ही दोस्तों विजय स्तंभ बनवाया था। किसने, कुंभा ने विजय स्तंभ बनवाया था। ठीक है, इसके बाद खिलजी कुतुबुद्दीन शाह गुजरात के पास भाग गया था। इसके बाद में जो महमूद खिलजी है वो दोस्तों कुतुबुद्दीन शाह है जो गुजरात का राजा था उस समय, उसके पास भाग गया था। और फिर दोस्तों आवल बावल की संधि हुई थी। ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। अब देखो दोस्तों यहाँ पे चंपानेर की संधि जो चौदह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। चंपानेर की संधि है वो दोस्तों किस किस के मध्य हुई थी, तो दोस्तों देखो कुतुबुद्दीन शाह जो गुजरात का शासक था और महमूद खिलजी जो मालवा का शासक था, इन दोनों के मध्य दोस्तों यह चंपानेर की संधि हुई थी। ठीक है, दोनों मिल गए थे आपस में। ठीक है, और दोनों का उद्देश्य क्या था, दोनों का उद्देश्य सिर्फ यही था कि दोनों मिलकर दोस्तों कुंभा के खिलाफ लड़ना, दोनों मिलकर कुंभा के खिलाफ लड़ना, ये था दोस्तों इसमें चंपानेर की संधि का कारण। ठीक है, मैंने आपको बता दिया इसका उद्देश्य क्या है। देखो इस दौरान बदनौर का युद्ध भीलवाड़ा हुआ। इस दौरान है जब ये चंपानेर की संधि हुई थी उस समय बदनौर का युद्ध भीलवाड़ा में हुआ था। कुंभा ने गुजरात व मालवा की संयुक्त सेना को हराया था। ठीक है, कुंभा ने क्या किया कि गुजरात के, के शासक थे कुतुबुद्दीन शाह है और मालवा के थे महमूद खिलजी, इन दोनों को दोस्तों हरा दिया था। कुंभा ने सिरोही के राजा सहसमल देवड़ा को भी हराया। कुंभा ने एक अलग युद्ध में नागौर के शम्स खां को सहायता दी तथा मुजाहिद खां को हराया। ये दोनों भाई थे, शम्स खां, मुजाहिद खां, ये दोनों भाई थे, याद रखना दोस्तों। ठीक है, अब देखो कुंभा की अगर अपन बात करें तो सांस्कृतिक उपलब्धियां क्या थी कुंभा की, तो स्थापत्य कला की अगर अपन बात करें तो विजय स्तंभ, ठीक है, विजय स्तंभ है ये दोस्तों सारंगपुर युद्ध में जीत की याद में चित्तौड़गढ़ किले में बनवाया गया था, क्या, विजय स्तंभ, ठीक है। अभी इसके अन्य नाम क्या हैं, तो मैं आपको इसके अन्य नाम बताता हूं कि इसके अन्य नाम क्या है। तो इसके अन्य नाम है कीर्ति स्तंभ, कुंभा की कीर्ति बढ़ाने वाला, ठीक है। विष्णु ध्वज, विष्णु भगवान को समर्पित। गरुड़ ध्वज, गरुड़ विष्णु वाहन का, सॉरी विष्णु का वाहन गरुड़। मूर्तियों का अजायबघर, इसमें नौ में से आठवीं मंजिल को छोड़कर सभी में देवी देवी देवताओं की मूर्ति लगी है, ठीक है। और इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहा जाता है, ठीक है। दोस्तों इसकी तीसरी मंजिल में नौ बार अल्लाह भी लिखा हुआ है। और ये दोस्तों 122 फीट तो लंबा है और 30 फीट चौड़ा है, क्या, विजय स्तंभ, ठीक है। दोबारा देखो, इसमें विजय स्तंभ को और किस नाम से जानते हैं, तो कीर्ति स्तंभ के नाम से जानते हैं, विष्णु ध्वज के नाम से जानते हैं, गरुड़ ध्वज के नाम से जानते हैं, मूर्तियों का अजायब घर के नाम से जानते हैं और भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश के भी नाम से जानते हैं, ठीक है। दोस्तों यह नौ मंजिला, ठीक है, नौ मंजिला इमारत है। इसके वास्तुकार है वो जेता, इसके जो वास्तुकार है वो जे, जेता हैं और इनके पुत्र जिनका नाम है दोस्तों पूमा, सॉरी पूंजा, पोमा और नापा, पूंजा, पोमा और नापा, ये इन चारों ने मिलके दोस्तों ये इसका वास्तुकार किया था, किसका, विजय स्तंभ का, ठीक है। विजय स्तंभ में आठवीं मंजिल पर, सॉरी तीसरी मंजिल पर नौ बार अरबी भाषा में अल्लाह लिखा हुआ है, ठीक है। विजय स्तंभ में तीसरी मंजिल पर दोस्तों नौ बार अल्लाह लिखा हुआ है। और दोस्तों इसकी अगर अपन आगे बात करें तो देखो स्वरूप सिंह ने इसका पुनर्निर्माण करवाया था। मेवाड़ का शासक है महाराजा स्वरूप सिंह, ठीक है। इन्होंने दोस्तों इसका ऊपरी भाग है वो क्षतिग्रस्त होने के कारण दोस्तों महाराजा महाराणा स्वरूप सिंह ने दोस्तों इसका पुनर्निर्माण करवाया था। और यह दोस्तों राजस्थान पुलिस व राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का प्रतीक चिन्ह भी है।
ठीक है, ये राजस्थान पुलिस और राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का प्रतीक चिन्ह भी है। और इस पर दोस्तों 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को इस पर एक रुपये का डाक डाक टिकट भी जारी किया गया था। ठीक है दोस्तों, कर्नल जेम्स टोड ने तो इसकी तुलना है वो कुतुब मीनार से की थी। ठीक है, कर्नल जेम्स टोड ने विजय स्तंभ की तुलना है वो किससे की थी? तो वो की थी कुतुब मीनार से की थी दोस्तों इसकी तुलना। फर्ग्यूसन ने विजय स्तंभ की तुलना है वो रोम के टार्जन टावर से की थी। ठीक है, फर्ग्यूसन ने विजय स्तंभ की तुलना है वो रोम के टार्जन टावर से की थी। और जैन कीर्ति स्तंभ, ये दोस्तों इसको आदिनाथ स्तंभ भी कहते हैं। और बारहवीं शताब्दी में जैन व्यापारी जीजा साहू बघेरवाल ने दोस्तों इसको बनाया था जैन कीर्ति स्तंभ को। यह सात मंजिला इमारत है। यह भगवान आदिनाथ जैन धर्म के फर्स्ट भगवान को समर्पित है। ठीक है, याद रखना। जैन कीर्ति स्तंभ का निर्माण है वो किसने करवाया था? तो जीजा साहू बघेरवाल ने करवाया था दोस्तों। ठीक है, और कब करवाया था? तो बारहवीं शताब्दी में करवाया था और इसमें सात मंजिला इमारत है, याद रखना। ठीक है, और इसे आदिनाथ स्मारक भी कहते हैं। अब दोस्तों आगे चलते हैं तो देखो देखो कुंभा ने मेवाड़ के चौरासी में से बत्तीस किले बनवाए थे। यह जानकारी श्यामल दास की पुस्तक है जिसका नाम है वीर विनोद। वीर विनोद से दोस्तों यह जानकारी मिलती है। ठीक है, कुंभा ने मेवाड़ के जो 24 किले हैं उन किलों में से 32 किले का जो निर्माण है वो दोस्तों महाराणा कुंभा ने करवाया था। ठीक है, देखो यह जानकारी अपनी वीर विनोद पुस्तक है जिसके लेखक है श्यामल दास के अनुसार दोस्तों अपने को यह जानकारी मिलती है। जैसे देखो कुंभलगढ़ का किला राजसमंद में है, अचलगढ़ का पुनर्निर्माण कराया सिरोही में, मचान दुर्ग सिरोही में, बसंती दुर्ग सिरोही में, भोमट दुर्ग दोस्तों इसका अभी स्थान है वो ज्ञात नहीं हुआ। ठीक है, इन दुर्गों का जो निर्माण है वो दोस्तों कुंभा के द्वारा करवाया गया था। ठीक है, देखो भील जनजाति पर नियंत्रण हेतु यह दुर्ग बनाया गया था, कौन सा? तो भोमट दुर्ग। ठीक है, किलों के माध्यम से कुंभा ने अपनी सीमाओं को सुरक्षित किया था। ठीक है, इन किलों के माध्यम से ही अपनी सीमा को सुरक्षित किया था। ठीक है, अब देखो कुंभा स्वामी मंदिर, तो दोस्तों कुंभा स्वामी मंदिर है ये दोस्तों, इसका जो निर्माण है वो दोस्तों किसने करवाया था और कहाँ कहाँ पर है दोस्तों ये कुंभा स्वामी मंदिर, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो कुंभा स्वामी मंदिर है ये तीन किलो में स्थित है, ठीक है, तीन किलो में। एक तो है चित्तौड़गढ़ में, एक कुंभलगढ़ में और एक अचलगढ़ में। इन तीन जगहों में दोस्तों कुंभा स्वामी का मंदिर है, इसका निर्माण है वो दोस्तों कुंभा द्वारा करवाया गया था। और इनकी पुत्र वधू का नाम था दोस्तों श्रृंगार चंवरी, ठीक है, श्रृंगार चंवरी। तो दोस्तों चित्तौड़ के किले में श्रृंगार चंवरी का मंदिर भी बनवाया गया था, ठीक है, याद रखना। चित्तौड़ में श्रृंगार चंवरी का मंदिर भी बनवाया गया था चित्तौड़ के अंदर, ठीक है। और देखो दोस्तों चौदह सौ उनचालीस ईस्वी में एक जैन व्यापारी धरनक शाह ने रणकपुर के जैन मंदिर का निर्माण करवाया था। तो रणकपुर में जो जैन मंदिर है उसका निर्माण है वो किसने करवाया था? तो दोस्तों कुंभा के एक जैन व्यापारी था जिसका नाम था धरनक शाह, ठीक है, कौन थे? धरनक शाह। तो धरनक शाह ने दोस्तों जो रणकपुर जैन मंदिर है उसका निर्माण करवाया था। यहाँ पर चौमुखा मंदिर सबसे महत्वपूर्ण मंदिर है, ठीक है, यहाँ पर चौमुखा मंदिर है वो सबसे महत्वपूर्ण मंदिर है। मंदिर में आदिनाथ भगवान का मंदिर है, ठीक है, मंदिर में आदिनाथ भगवान का मंदिर है। अब देखो यह चौदह सौ चौवालीस स्तंभ है। तो दोस्तों इसमें कितने स्तंभ हैं? तो चौदह सौ चौवालीस इसमें स्तंभ है, इसलिए इसे स्तंभों का अजायब अजायब घर भी कहा जाता है। रणकपुर के जैन मंदिर यानी कि चौमुखा मंदिर, ठीक है, याद रखना दोस्तों इस चीज़ को। अब देखो चौमुखा मंदिर का वास्तुकार है वो देपाक था, ठीक है, कौन था? चौमुखा मंदिर का जो वास्तुकार था वो कौन था? देपाक, ठीक है। रणकपुर के जैन मंदिरों में से एक मंदिर है चौमुखा मंदिर और उसका वास्तुकार था देपाक। कुंभा को राजस्थान की स्थापत्य कला का जनक भी कहा जाता है। तो राजस्थान की स्थापत्य कला का जनक है वो किसे कहा, किसे कहा जाता है? तो वो कुंभा को कहा जाता है। अगर अपन साहित्य की बात करें तो दोस्तों कुंभा एक अच्छा संगीतज्ञ था। कुंभा ने संगीत गुरु सॉरी कुंभा के जो संगीत गुरु थे जिनका नाम था सारंग व्यास। क्या नाम था? सारंग व्यास, ठीक है, सारंग व्यास ये दोस्तों कुंभा के संगीत गुरु थे, ठीक है। और इन्होंने दोस्तों पुस्तक लिखी थी, वो कौन कौन सी थी? तो दोस्तों इन्होंने संगीत पर पुस्तक लिखी थी सुधा प्रबंध, जिसको अपन सूड प्रबंध भी बोल सकते हैं, कामराज इतिसार, संगीत सुधा, संगीत मीमांसा, संगीत राज। तो दोस्तों संगीत राज है ये पांच भागों में विभक्त किया गया है संगीत राज को, ठीक है। और वो कौन कौन से हैं? तो दोस्तों देखो, पाठ्य रत्न कोश, गीत रत्न कोश, नृत्य रत्न कोश, वाद्य रत्न कोश और रस रत्न कोश। तो दोस्तों इसमें देखो ट्रिक है, पढ़िए गाइए, ठीक है, ट्रिक है दोस्तों देखो, पढ़िए गाइए नाचो, आपको वाच्य रस मिल जाएगा, ठीक है, आपको वाच्य रस मिल जाएगा। तो देखो पढ़िए पाठ्य रत्न कोश, गाइए गीत रत्न कोश, नाचो नृत्य रत्न कोश, वाग्य, ठीक है, वाग्य, वाग्य रत्न कोश, रस तो रस रत्न कोश। तो दोस्तों ये पांच भागों में विभक्त किया गया है संगीत ग्रंथ को, संगीत राज को, ठीक है, याद रखना। जयदेव को गीत गोविंद पर रसिक प्रिया नाम से दोस्तों टीका लिखी थी किसने? तो महाराणा कुंभा ने, ठीक है। टीका एक छोटा ग्रंथ होता है, ठीक है, टीका एक छोटा ग्रंथ होता है, याद रखना दोस्तों। कुंभा ने संगीत रत्नाकर व चंडी शतक पर भी टीका लिखी थी। कुंभा ने संगीत रत्नाकर व चंडी शतक पर भी टीका लिखी थी। देखो कुंभा ने मेवाड़ी भाषा में चार नाटक लिखे थे, ठीक है। कुंभा ने मेवाड़ी भाषा में दोस्तों चार नाटक लिखे थे। तो वो कौन कौन से थे? देखो चंडी शतक, संगीत रत्नाकर, गीत गोविंद और, और कौन सा है दोस्तों? तो ये देखो इन पर टीका लिखी थी दोस्तों, ठीक है, गीत गोविंद, संगीत रत्नाकर और चंडी शतक पर, ठीक है। और इन्होंने कुंभा ने मेवाड़ी भाषा में चार नाटक भी लिखे थे। कुंभा वीणा बजाया करता था, ठीक है, महाराणा कुंभा है वो वीजा सॉरी वीणा बजाया करते थे। पुस्तक देखो इनकी दो प्रसिद्ध पुस्तक है, वीर विनोद, वीर विनोद, गीत गोविंद, ठीक है। वीर विनोद पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई थी? तो आप सभी को पता भी होना चाहिए दोस्तों, वीर विनोद पुस्तक है वो किसके द्वारा, वो आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। वीर विनोद पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों देखो वीर विनोद और गीत गोविंद, तो स्तंभों का अजायबघर, स्थापत्य कला का जनक है और कुंभलगढ़ प्रशस्ति का लेख दोस्तों इनकी जो जानकारी है वो इन पुस्तकों में मिलती है, ठीक है, इन पुस्तकों में मिलती है। देखो कुंभा के दरबारी जो लेखक थे, ठीक है, या विद्वान थे, वो कौन थे? तो दोस्तों देखो इसमें दरबारी विद्वान एक तरफ और पुस्तक कानाव्यास, कानाव्यास ने दोस्तों एक पुस्तक लिखी थी एक लिंगराज महात्म्य, एक लिंगराज महात्म्य। और मंडन, मंडन है दोस्तों यह कुंभलगढ़ का वास्तुकार था और इन्होंने देखो वास्तुसार, ठीक है, क्या था? वास्तुकार। तो इसमें दोस्तों वास्तु के नियम बताए गए थे, ठीक है, वास्तु के नियम बताए गए थे। और देखो दोस्तों इसमें देवमूर्ति प्रकरण, तो देवमूर्ति के प्रकरण के बारे में, मूर्तियों के बारे में बताया गया था। राजवल्लभ यानी कि राजाओं के महल के बारे में बताया गया था। रूप मंडन यानी कि मूर्ति कला से संबंधित बताया गया था। और कोदंड मंडन, कोदंड मंडन इसमें दोस्तों धनुष निर्माण से संबंधित बताया गया था, ठीक है। नाथा, नाथा कौन था दोस्तों? तो नाथा है ये मंडन का भाई था और इन्होंने दोस्तों वास्तु मंजरी पुस्तक लिखी थी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों गोविंद, गोविंद है ये मंडन का बेटा था, ठीक है। इन्होंने कलानिधि, उद्धार धोरणी और द्वार दीपिका इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आता है नंबर पाँच, कवि अत्रि कवि महेश, ठीक है, कवि अत्रि कवि महेश। तो देखो अत्रि महेश, अत्रि या महेश जो पिता पुत्र थे, ठीक है, कौन थे? पिता पुत्र। कवि अत्रि और इनका पुत्र था महेश। इन्होंने दोस्तों कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना की थी, ठीक है, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना की थी। महेश ने कुंभलगढ़ प्रशस्ति भी लिखी थी, ठीक है। इनका बेटा था कवि अत्रि का जिनका नाम था महेश, इन्होंने कुंभलगढ़ प्रशस्ति की रचना भी की थी, ठीक है, याद रखना। उसके बाद में दोस्तों इसमें देखो रमाबाई, तो ये कौन थी? ये दोस्तों महाराणा कुंभा की बेटी थी। क्या नाम था? रमाबाई। रमाबाई ने दोस्तों अप, रमाबाई अपने पिता की तरह संगीतज्ञ थी। अपने पिता की तरह क्या थी? संगीत, संगीतज्ञ थी। कौन? रमाबाई। देखो रमाबाई को दोस्तों महाराणा कुंभा ने क्या किया था कि इसे जावर का क्षेत्र दे दिया था। जावर में जहाँ पे चांदी निकलती थी, ठीक है, वहाँ का जो क्षेत्र है वो रमाबाई को दे दिया था। और इनकी उपाधि वागीश्वरी थी। इनकी उपाधि है वो क्या थी? वागीश्वरी। इसके पिता की मौत के बाद कुंभा ने इसे जावर क्षेत्र दिया था, जिससे इसे अधिक अधिकार और निर्भरता मिले। सॉरी, इसके पति, ठीक है, पिता नहीं, इनके जो पति की मृत्यु हो गई थी दोस्तों, ठीक है, रमाबाई की, ये बहुत बड़ी संगीतज्ञ थी, इनको वागीश्वरी की उपाधि दी गई थी। इनकी पति के मृत्यु के बाद में दोस्तों इनको जावर की, जावर क्षेत्र है वो दे दिया गया था। अब देखो कुंभा के जो जैन विद्वान हैं वो कौन-कौन से? सोमदेव, ठीक है, सोमसुंदर, जयशेखर, भुवन कीर्ति और टिल्ला भट्ट। ये दोस्तों जो पांच हैं, ये कुंभा के जैन विद्वान थे। दोबारा देखो, सोमदेव, सोमसुंदर, जयशेखर, भुवन कीर्ति, तिल्ला भट्ट, ये कुंभा के जैन विद्वान। देखो कुंभा ने आबू जाने वाले जैन तीर्थ यात्रियों से कर टैक्स लेना बंद कर दिया था, ठीक है। यानी कि कुंभा ने आबू जाने वाले जैन तीर्थ यात्रियों से कर टैक्स लेना बंद कर दिया था। कुंभा की उपलब्धियां, कुंभा की उपलब्धियों की अगर अपन बात करें तो दोस्तों महाराणा कुंभा को हिंदू सुल्तान भी कहा जाता है। हिंदू सुल्तान का मतलब होता है मुसलमानों को डराने के कारण, मुसलमानों को डराने के कारण दोस्तों हिंदू सुल्तान कहा जाता है। और अभिनव भट्टाचार्य की अगर अपन बात करें तो दोस्तों अभिनव भट्टाचार्य की जो उपाधि है वो क्यों दी गई थी, तो दोस्तों संगीत को सॉरी संगीत की उपलब्धियों के कारण दोस्तों अभिनव भट्टाचार्य की उपाधि दी गई थी, ठीक है। राणा रासो, राणा रासो है ये दोस्तों, रासो का मतलब होता है साहित्य। क्या होता है? साहित्य, यानी कि साहित्यकारों को दरबार में रखने के कारण दोस्तों इनको राणो रासो कहा गया है। हालगुरु, हालगुरु है ये दोस्तों पहाड़ियों के दुर्ग जीतने के कारण इनको दोस्तों, ठीक है, पहाड़ियों के दुर्ग जीतने के कारण इनको हालगुरु कहा गया है, ठीक है। चाप गुरु, चाप गुरु का मतलब होता है दोस्तों एक अच्छा धनुर्धर होने के कारण दोस्तों इनको चाप गुरु कहा गया है। छाप गुरु, छाप गुरु का मतलब होता है छापामार गोरिल्ला युद्ध करने के कारण दोस्तों इनको छाप गुरु की उपाधि दी गई है। यानी कि कुंभा की उपाधि कौन कौन सी है, तो हिंदू सुल्तान, अभिनव भट्टाचार्य, राणा रासो, हाल गुरु, चाप गुरु, छाप गुरु। तो ये जो छह मैंने आपको उपाधि बताई है, ठीक है, इनको याद रखना दोस्तों। इसके बाद में क्या होता है कि कुंभा की हत्या उसके बेटे उदा ने कुंभलगढ़ के किले में कर दी गई थी, ठीक है। यानी कि कुंभा की हत्या है वो किसने की थी, तो इसका बेटा था जिसका नाम था उदा। उदा के द्वारा दोस्तों हत्या कर दी गई थी महाराणा कुंभा की, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया आज का अपना जो सबसे बड़ा जो राजा था वो था दोस्तों इसमें कौन सा, महाराणा कुंभा। कल अपन पढ़ेंगे वो है रायमल, ठीक है। कल अपन क्या पढ़ेंगे, रायमल, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों महाराणा संग्राम सिंह यानी कि राणा सांगा, ठीक है, ये पढ़ेंगे अपन कल। दो राजा और पढ़ेंगे, रायमल और महाराणा सांगा। सांगा भी बड़ा है और इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है। तो रोजाना अगर मेरे साथ में चलोगे तो दोस्तों आपको पूरा राजस्थान जीके है वो कवर हो जाएगा, ठीक है। और Aaradhya RAS ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।